आज की प्रेश बारता उत्तपदेश शरकार की नाकामियों के संदर्ब में है और जिसका विसेश संदर्ब है टीटी की परिक्षा जिसमें प्रश्णपत्र लीग हुआ और लीग होने में जो पूरी भूमिका सामने आई वो परिक्षा के नियामक अधिकारी और मालिक है वो भारती जन्ता पार्टी से जुड़ा हुआ है और उसकी महन बिहार से भाजपा की विधायक है उनके परिवार में एक IAS अधिकारी भी है और भाजपा के नाम पर वो अधिकारियों से संबंद बनाते हैं भारती जन्ता पार्टी में काम करते हुए इतनी बड़ और कोई भी काम हुए बिना मियामक अधिकारी और प्रेस के मालिक की एक मीटिंग होती है और उसमें पूरी दरह से प्रशनपत्र को आउट करने और उससे पैसा उगाने और कहीं न कहीं ये साजिस भी सामने आ रही कि इसमें बड़े भाजपा के लोग सामिल हैं जिनको बचा कोशिश की जा रही है और चुनाओ से ठीक पहले पूरे प्रदेश में हर जिले में उस प्रशनपत्र का आउट होना और पचास हजार साथ हजार में बड़ी संख्या पे बेचा जाना तो इतना पैसा किसलिए खटा हुआ कहां ये पैसा जा रहा है इसकी भी एक जांच होनी चाहिए इसी संदर में आज ये पेसवारता बुलाई गई है अब इसमें क्या किया रही है कि इस समय जब करोना महमारी के दौर से सभी छेत्र जूज रहे थे उस समय सरकार के पास कोई आकड़ा नहीं है कोई सुचना नहीं है कि वो उनको क्या सहुलियत दे रही है उनके ल देश का युवा सरकारी नोकरियों के लिए प्रयास करेगा और यह पात्रता परिक्षा पास करने के बाद जब भी उत्तर पदेश सरकार यह सरकार अगर जो रही सरकार में भारती जनता पार्टी तो तो पैकेंसी आने सी रही लेकिन यह सरकार बदलती है और जैसा कि शिही अंदकार में धकेल दिया गया इनके सामने कोई विकल्प नहीं ऐसे समय में कॉंग्रेस पार्टी का कहना है कि उवाओं को कोई उम्मीद तो आपको देनी पड़ेगी कम से कम इसके जो दोसी हैं 21 लाख विद्यार्थी परिक्षा दे रहे थे तो मैं आप से बड़ी गं